बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel Kids and Kitchen. मैं हूं Abida Atif. व्यूअर्स, आज मैं आप सबके लिए बहुत ही मज़ेदार Chinioti स्टाइल में Beef Kuna की recipe लेकर आई हूँ। इसको आप कुन्ना भी कह सकते हैं और मटका गोश्त भी कह सकते हैं। इसकी ख़ास बात यह है कि ये मिट्टी की हांडी में बनाया जाता है और ज़्यादातर ये मटन में पसंद किया जाता है, लेकिन आप बीफ में भी इसको बना सकते हैं, लेकिन चिकन में ये बिल्कुल नहीं बनता। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत मज़े की रेसिपी बनती है। आज जो मैं आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ ये एक किलो के हिसाब से है और आप इसको अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। आज मैं आपके साथ बहुत ही आसान तरीके से कुन्ना बनाने की रेसिपी शेयर करूँगी, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या चीज़ें जाएंगी। इसके लिए मैंने बीफ लिया है, आप इसकी जगह पर मटन भी ले सकते हैं, रेसिपी हमारी सेम रहेगी। तो एक किलो मैंने बोनलेस बीफ लिया है, साथ में मैंने एक बड़े साइज़ की हड्डी ली है, इससे इसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा होगा। मैंने इसकी जो बोटियां हैं वो छोटे साइज़ की बनवाई हैं। अगर आप चाहें तो आप बोनलेस की जगह पर हड्डी वाला गोश्त भी इस्तेमाल कर सकते हैं। डेढ़ कप मैंने इसके लिए घी लिया है, आप इसकी जगह पर ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन घी में इसका टेस्ट अच्छा आएगा। कुन्ने में आम हांडी की निस्बत जो लहसुन है वो डबल जाता है। मैंने इसके लिए दो पोथी लहसुन लिया है। यहाँ पर मेरे सामने चौबीस जवे लहसुन के हैं। कुन्ने में प्याज कम इस्तेमाल होता है। यहाँ पर मैंने एक किलो के हिसाब से एक दरमियाने साइज़ का प्याज लंबाई में काट लिया है। एक खाने का चम्मच इसके लिए मैं खुश्क धनिया पाउडर ले रही हूँ और दो चाय का चम्मच इसके लिए मैं हल्दी ले रही हूँ। हल्दी इसमें थोड़ी ज़्यादा जाती है। दो चाय के चम्मच इसके लिए मैं लाल मिर्च पाउडर ले रही हूँ। एक चाय का चम्मच नमक ले रही हूँ। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। ये शाही ज़ीरा है यानी काला ज़ीरा, ये मैंने एक खाने का चम्मच लिया है। ये कुन्ने का मेन इंग्रेडिएंट है, ये आपने ज़रूर डालना है। और ये गंदम का आटा है जिससे आप रोटी बनाते हैं, ये इसमें चार खाने के चम्मच जाएगा। ये थे इंग्रेडिएंट्स जो इसमें जाएंगे। अब चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। कुन्ना बनाने के लिए यहाँ पर मैं मिट्टी की हांडी का इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि ये मिट्टी की हांडी में ही बनाया जाता है। लेकिन अगर आपके पास मिट्टी की हांडी नहीं तो आप इसको आम हांडी में भी बना सकते हैं। अब सबसे पहले इसके अंदर मैं घी डालूँगी। अभी इसके नीचे मैंने आग नहीं जलाई क्योंकि इसके अंदर किसी किस्म की पहले भुनाई नहीं होगी। साथ ही आपने इसमें प्याज डाल देना है। तमाम चीज़ें हम पहले इसमें इकट्ठी डाल देंगे, उसके बाद हम इसके नीचे आग जलाएंगे। और साथ ही आपने जो लहसुन है वो साबित इसमें डाल देना है। गोश्त डाल दें।
नमक, मिर्च, हल्दी और खुश्क धनिया भी इसमें डाल दें। शाही ज़ीरा और आटा हमने इस टाइम पर नहीं डालना, वो हम बाद में डालेंगे। इसके बाद आपने इसको बग़ैर हिलाए इसमें एक लीटर पानी डाल देना है। इसके बाद आपने इसको ढककर बिल्कुल हल्की दम वाली आग पर इसको पकने के लिए रख देना है। शुरू में आपने इसकी जो आग है वो तेज़ रखनी है। एक से दो मिनट के बाद आपने बिल्कुल दम वाली आहिस्ता आग कर देनी है और फिर ये गोश्त इसी में ही पकेगा। आधा घंटा हो गया है इसको हल्की आग पर पकते हुए। अब मैं इसको एक बार चेक कर लूँगी। इसके अंदर चम्मच चला लेना है आपने। इसी तरीके से आपने थोड़ी देर के बाद इसके अंदर चम्मच चलाकर इसको हिला लेना है ताकि ये नीचे से लगे ना। और अब हम इसको इतना पकाएंगे कि ये अच्छा सा गल जाए। अगर ज़रूरत पड़े तो आप इसको गलाने के लिए इसमें और पानी भी डाल सकते हैं। मैंने इसको गलाने के लिए एक लीटर और पानी इसमें डाला था। तीन घंटे हो गए हैं इसको हल्की आग पर पकते हुए। अब हम इसको चेक कर लेते हैं कि ये अच्छी तरह से गला है कि नहीं। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि ये तकरीबन बहुत अच्छा गल चुका है। अब हम इस पॉइंट पर इसके अंदर काला ज़ीरा डाल देंगे। काला ज़ीरा डालने के बाद अब हम हल्की आग पर ही इसकी भुनाई करेंगे ताकि जो इसका घी है वो सेपरेट हो जाए। दस मिनट हो गए हैं इसको हल्की आग पर पकते हुए। आप देख सकते हैं कि जो इसका घी है वो सेपरेट हो गया है और बहुत अच्छी सी गोश्त की भुनाई हो गई है। अब इस पॉइंट पर हम इसके अंदर एक गिलास पानी डाल देंगे या जितना आप इसके अंदर शोरबा रखना चाहते हैं आप उस हिसाब से पानी डाल दीजिए। मैं इसके अंदर एक गिलास पानी डालूंगी और यहाँ पर अब हमने इस पानी को उबाल लेना है। पानी में बहुत अच्छा सा उबाल आ चुका है। तो अब इस पॉइंट पर मैं इसके अंदर आटा छिड़क दूंगी। थोड़ा थोड़ा कर कर आटा मैं छिड़कूंगी और साथ साथ चम्मच चलाती जाऊंगी ताकि वो इकट्ठा ना हो जाए। और ये तकरीबन मैं इसमें चार खाने के चम्मच आटा थोड़ा थोड़ा कर कर छिड़कती जाऊंगी और साथ साथ इसमें मैं चम्मच चलाती जाऊंगी। निहारी को थिक करने के लिए ज़्यादा आटा इस्तेमाल होता है, लेकिन कुन्ने में हम कम इस्तेमाल करेंगे क्योंकि ये थोड़ा पतला अच्छा लगता है और निहारी को गाढ़ा किया जाता है आटे से, तो इसलिए आपने इस बात का ख्याल रखना है। अब मैं पंद्रह मिनट के लिए इसको हल्की आग पर पकाऊंगी ताकि जो आटा है उसका कच्चापन दूर हो जाए। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं कि जो हमारा कुन्ना है वो पककर तैयार है, घी इसका सेपरेट हो गया है। तो अब हम इसको डिश आउट कर लेंगे।
ये कुन्ना बहुत मज़े का बना था। मैंने जो आपके साथ आज रेसिपी शेयर की है ये बिल्कुल चिन्योट वाले कुन्ने की रेसिपी है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जी तो व्यूअर्स, कैसी लगी आपको मेरी आज की Beef Kuna recipe? अगर अच्छी लगी हो तो आपने मेरी वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और जिन लोगों ने ऑलरेडी सब्सक्राइब किया हुआ है मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। मिलेंगे किसी नेक्स्ट एक और अच्छी सी और आसान सी वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।